महाराष्ट्र की सियासत में क्या एक बार फिर से भूचाल मचना तय है? और क्या महाराष्ट्र की सियासत में जिस तरीके के हालात दिखाई दे रहे हैं, वो क्या ये जाहिर तौर पर बताते हैं कि आने वाले समय में महाराष्ट्र की सत्ता अब सीएम के हाथ से निकल रही है? नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा और आज आप तमाम दर्शकों का इस बड़ी खबर में स्वागत है। और आज हम बात कर रहे हैं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की। काफी समय से महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे वर्सेस बीजेपी देखने को मिल रहा, लेकिन एक खबर ने पूरी तरीके से महाराष्ट्र की सियासत में भूचाल मचा दिया। और वो खबर कोई और नहीं, खबर यह है कि बीजेपी के एक नेता ने इस तरीके का बयान दिया है कि आने वाले समय में सीएम की कुर्सी खतरे में है। तो क्या बीजेपी अब एकनाथ शिंदे को दूध में से मक्खी की तरह निकाल कर फेंकने का काम करने वाली है? दरअसल बहुत पहले ही उद्धव ठाकरे ने इस बात की जानकारी दे दी थी। उद्धव ठाकरे बहुत पहले से शिंदे को लेकर इस तरीके के कयास लगा रहे थे, लेकिन जो हालात इस वक्त महाराष्ट्र में देखने को मिल रहे हैं वो जाहिर तौर पर यह बता रहे हैं कि उद्धव ठाकरे की बात अब सही साबित हो रही है। लेकिन एक सवाल यहां पर यह भी खड़ा हो रहा है कि जब शिंदे के हाथ से सीएम कुर्सी निकल जाएगी तो आखिरकार सीएम कुर्सी का फिर मालिक कौन होगा? क्या अजीत पवार को बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी या देवेंद्र फडणवीस की? दरअसल ये देखा जा रहा है कि देवेंद्र फडणवीस काफी समय से सीएम बनने की राह में थे और देवेंद्र फडणवीस बहुत पहले से चाह भी रहे थे कि महाराष्ट्र की सत्ता उनके हाथों में आ जाए। अब यही सवाल तो खड़ा हो रहा है कि क्या महाराष्ट्र की सत्ता अगर देवेंद्र फडणवीस के पास चली आती है तो क्या इसका सबसे बड़ा नुकसान शिंदे को होगा? और कहीं ऐसा तो नहीं कि एकनाथ शिंदे अपने तमाम विधायकों को लेकर उद्धव ठाकरे के पास चले आए, जिससे बीजेपी का पलड़ा ही सीधे तौर पर कमजोर पड़ जाए। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।